जैहिन सातियों स्वागत है आपका Self Study Classes में समित जैन यूटूब चैनल में दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं SI मात्रक की ट्रिक ठीक है आपको ऐसी ट्रिक बताएंगे कि SI मात्रक आप कभी नहीं भोलेंगे और SI मात्रक हमेशा पूचे जाते हैं चाए आपका SSC एकजाम हो चाए रेलबे एकजाम हो चाए आपका जेल प्रहरी या कोई भी एकजाम हो जहां पर SI मात्रक पूचे जाते हैं उसके लिए आपका वीडियो बहुत ही महत्पूर है तो पूरा वीडियो जरूर देखें मीटर यानि कि जो अनमर है वो सही है लंबाई का मात्रक क्या है मीटर अब आपको पता है कोई लंबाई यह लंबाई आपको नापनी है तो आप काई से नापोगे एक मीटर दो मीटर है ना तो मीटर से नापोगे तो लंबाई का मात्रक तो सभी लोगों को पता है क्या है MPR यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका V है वो सही हो जागा अब इसको कैसे याद रखना है MPR से क्या बनेगा MPR ठीक है और MPR को चलाने के लिए आपको बिद्दुत की ज़ुरत होती है तो आप याद रख लेना बिद्दुत की धारा का यहाँ पर आएगी MPR में तब यह MPR चलेगा ठीक है तो बिद्दुत धारा का आपका यहाई मात्रक क्या हो जाएगा MPR ठीक है इस प्रकार से याद रखना है अगला देख लेते हैं दोस्तों द्रब्ब्मान का मात्रक है द्रब्मान का मात्रक बताना है आपको आपका सही उत्तर हो जाएगा किलोग्राम यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका V है वो बिल्कुर सही होगा ठीक है किलोग्राम एक किलोग्राम आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ठीक है एक किलोग्राम है और कोई भी आप द्रब मान नापते हं, तॉलते हैं, है ना, तो कायम है? किलोघ्राम में, तो B-NAMAR आपका यहा पर बिलकुर सही होगा, किलोघ्राम, ठीक है? ताप का मात्रक बताना है दोस्तों आपको, ताप का मात्रक क्या है? तब आपका right answer क्या हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तो केल बिन क्या है केल बिन ताप का मात्रिक माना जाता है केल बिन से क्या बनेगा केला और अगर आप जादा केला खाते हैं तो आपको सर्दी जुखाम हो जाएगा और आपका ताप बढ़ जाएगा क्या बढ़ जाएगा ताप तो ताप का मात्रक क्या होगा ताप आपका बढ़ेगा केला खाने से सर्दी जुखाम होता है केला से बनेगा केल बिन तो ताप का मात्रक क्या होगा केल ribbon, अब याद रख लिए ना है आपको अगर ताप की बात आए तो आपका ताप कैसे बढ़ेगा आपको याद रख लिए ना है, केला खाने से केला खाया सर्दी जो खाम हुआ और केल बिए आपका हो जाएगा सही ठीक है, अंगला दोज्टो आपको बताना है जोती ती बृता का मात्रक क्या है तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा कैंडला है ना जोती ती बृता यह आपको कैंडल देख रही होगी तो यह क्या है जोती ती बृता और इसमें जोती जल रही है तो ये जोती ती बृता का मात्रक क्या होगा केंडिला ये तो सभी लोगों को पता है ठीक है अंगला कोश्चन देखते हैं बिद्धुत सक्ती का मात्रक है बिद्धुत सक्ती का मात्रक बताना है तब आपका बिल्कु सही आंसर क्या हो जाएगा बाट अब एक चीज बताना दोस्तो यह बिद्दुत का तार आया है यहाँ पर और आपको इसने आपने इसको पकड़ दिया ठीक है तो इसमें बहुत सक्ती होती ना तो आपकी क्या लग जाएगी बाट लग जाएगी इस परकार से चित्र में देखो इन्होंने यह बिद्द सक्ती का जो मात्रक होगा क्या होगा बाट हो जाएगा ठीक है ऐसे याद रखना है अंगला है आपका समय का मात्रक क्या है तब आपका बिल्कु सօई आंसर होगा second, समय का मात्रक है second आप घरी में देख रहे होंगे एक-एक second आपके लिए कीम्ती होता है ठीक है तो समय का मात्रक second सभी लोगों को पता है, याद भी आपको है नेक्स देखो कार और ऊर्जा का मात्रक क्या है कार और उर्जा का मात्रक यहां पर बताना है हमें तब आपका बिल्कुछ सही आंसर होगा जूल ठीक है इसको एक मिनिट के लिए आप जल कर दो ठीक है अब आपके लिए कोई कार करना है तो काय की जोरत होती है उर्जा की और उर्जा आपको कहां से प्राप्त होगी जब आप जल पी होगे ठीक है तो कार और उर्जा का मातरक क्या हो जाएगा जूल ठीक है जूल जल है ना इस पर कार से याद रखेंगे कार करना है तो उर्जा की जूरत है और उर्जा हम जल पीएंगे तब हमें उर्जा मिलेगी तो जल पीना है यानि कि जूल, तो कारो और उर्जा का मात्रक क्या हो जाएगा, जूल, ठीक है, याद हो रहा है कि नहीं कमेंट में जरूर बताना है, एक वीडियो, एक प्रशन आपसे लास्ट में पूछेंगे, जिसका उत्र आपको कमेंट में लिखना होगा, दाब का मात् क्या होता है, उत्तर आपने बताया है पासकल, ठीक है, पासकल, अब एक चीज बताना दोस्तों, जवाब परिक्षा की तयारी कर रहे हैं, तो बिना दवाव, बिना दवाब के क्या है आप पास हो सकते हो, नहीं, है ना, आपके उपर दवाब है कायका की परिक्षा पास करन का तो दाब का मात्रक क्या हो जाएगा पासकल ठीक है पासकल यह से याद भी करना है अंगला कोस्चन देखो प्रेरक का मात्रक क्या है प्रेरक तब आपका right answer हो जाएगा दोस्तो हेंरी हेंरी आपका सही हो जाएगा यानि की बिकल्प नमर बी अब आपको पता होगा प्रेरक मतलब आप समझते हैं इसको हम लेंगे प्रेणा है ना प्रेणा प्रेरक कुछ प्रेरक तत्त होते हैं तो ए मुर्गी ऐसी प्रेरक है कि सुब उटकर क्या करना है तैयारी करना है एक्जाम की तो प्रेरख बनेगी कौन हैं हैं मतलब हैंरी तो प्रेरख का मात्रक क्या हो जाएगा हैंरी प्रेरख कौन बन गई हैं तो प्रेरख का मात्रक हैंरी ठीक है इस प्रकार से आपको याद रखना है अंगला कोश्चन देख लो ब बल का मातरक बताना है प्रश्न किर्वांग 10 का उत्तर तब आपका राइट आंसर हो जएगा दोस्तों न्यू टॉन, ठीक है क्या है, न्यू टॉन ये बल का मातरक माना जाता है अब एक चीज बताना, आप लगातार प्रयास करते हो कि हमें new बल मिल जाए, new new, नया नया बल मिलते जाए इस प्रकार से, आप बनना चाहते हो सकती साली, नय नया बल प्राप्त करना चाहते हो, नय नय बल प्राप्त करना चाहते हो, तो new turn है ना, new turn, इस प्रकार से याद नेक्स्ट है आबेस का मात्रक आपको बताना है आबेस का मात्रक क्या है आप लोग बोलते ना कि आप आबेस में आ जाते हो गुस्सा आ जाता है तो गुस्सा के लिए क्या कोना चाहिए है ना हम लोग क्या करते है ठंडा पानी दो ठंडा पानी दो कूल पानी तो अगर कोई आबेस में आ जाए, तो आपको क्या करना है, उसे कूल डाउन करना है, कूल कूल पानी देना है, तो कूल आम, आबेस में कूल आम, ठीक है, आबेस में कोई आता है, तो उसे कूल करना है, तो कूल आम, तो आबेस का मात्रक क्या हो जाएगा, कूल आम, इस परकार से याद रख आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों हर्ट ठीक है हर्ट जो होगा वो क्या हो जाएगा आप बृति का मात्रक होगा अब आपका भी हार्ट होता है हार्ट है ना आपने हार्ट पता ना दिल दिल सबी का होता हार्ट होता है तो अब यह जो आप चित्र में देख रहे हैं कि आप किस किसका मात्रक होगा आबृति का तो आप लोग याद रख लेना कि दिल की चावी किसी को नहीं देना अपन को ठीक है तो आबृति का मात्रक हार्ज ठीक है तो हार्ट जी क्या बनेगा हार्ट और हार्ट की आबृति कब बढ़ती है जब दिल तूटता है ठीक है तो याद रख तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा चाल का होता है मीटर पिरती सेकंड सभी को पता है क्या है इसका मात्रक होता है चाल का मीटर पिरती सेकंड यह चीज आपको याद रखनी है चाल होती ना कोई चाल कितने मीटर पिरती सेकंड की रफ्टार से इसकी चाल है ठीके? तो मीटर पिर 30 सेकंड आपका बिलकुँ सही होगा. लेंस की छमता का मात्रक बताना है हमें यहाँ पर. लेंस की छमता का मात्रक. अब दोस्तों एक चीज आपको बताना है कि लेंस कौन डालेगा? डाक्टर डाक्टर से मिलता जुलता आपका सब्द कौन है डाई ओफ्टर है ना डाई ओफ्टर डाक्टर इस परकार से तो लेंस कौन डालेगा डाक्टर और डाक्टर से जो मिलता जुलता आपका सब्द है डाई ओफ्टर डाक्टर है ना तो डाक्टर आपका सही हो जाएगा लेंस की छमता का म दोश्तों अभी आपने देखाओगा कि कॉरोना संक्रमल फेला और उसमें कहा गया कि पृति रोधक छम्ता बढाईए, रोग पृति रोधक अगर छमता आपको बढ़ाना है तो आप से कहा गया कि आप नित्य क्या करें योग करें योग जब आप करते हो तो आप बोलते हो ओम इस प्रकार से करते ना तो ओम पृतिरोध का मात्रक क्या है ओम अगर आपको पृतिरोधक छमता बढ़ाना है तो क्या करने होगा ओम का यो पुटान, केलबिन, ओम या फिर डेसीबल तब आपका बिल्कुश सही आंसर क्या होगा ध्वनी तीब्रता का डेसीबल कई बार पूचा गया है और कई बार आपको याद भी है ठीक है ध्वनी तीब्रता का आपका डेसीबल याद रखना है ठीक है अंगला आपको बताना है अणू भार का मात्रक क्या है अणू और परमाणू सभी लोग जानते न ठीक है ये बिभिन प्रकार के अणू मिलकर क्या बनते हैं एक परमाणू बनते हैं अब ये अणू है ठीक है अणू तो अब आप इसे खरीदने जाओगे तो क्या करोगे पू मोल पूछना है अपन को अणू का भार मात्रक होगा मोल ठीक है याद रखे ना मोल अंगला है आयतन का मात्रक क्या है आयतन तो सभी लोगों को पता है घन मीटर ठीक है आयतन का मात्रक होता है दोस्तो घन मीटर सभी लोग याद रखेंगे घन मीटर आयतन का मात्रक हो जाएगा अंगला देख लो बिद्धुत बिभाओ विभवांतर का मात्रक क्या हो जाता है दोस्तो बोल्ट ठीक है तो याद रख लेना जहां पर भी बिद्दुत के ऐसे वाय राएं इस प्रकार से बिद्दुत के तो इसको अंतर से अंतर से बोल्ट कसना है यहां पर कसे जाएंगे तो यह अंतर से कसना है जिस प्रकार से यह तो बिभाव अंतर बिभबांतर है ना बिद्दुत बिभाव या फिर बिभबांतर क आपको याद रखें नहीं, बोल्ट इसका मात्रक हो जाएगा, अंगला है दोस्तों कॉल का मात्रक क्या है, कॉल का मात्रक आपको बताना है, मैं आपसे कहूं कि कॉल बनाने के लिए आप रेडी हैं, मैं आपसे बोलना हूं कॉल बनाने के लिए आप रेडी हैं, तो आप क्या ready हैं तो radian तो कौन का मात्रक क्या हो जाएगा? radian है ना? तो आप ready रहिए कौन बनाने के लिए और वीडियो देखते रहिए वीडियो को share करती रहिए और इसी प्रकार से new new trick से हम मात्रक, ph man और भी बहुत सारी ऐसी चीजे लाने वाले हैं जो आपके लिए आपके GST सम्मंदित बहुत सारे tricky वीडियो प्लब्द हैं तो वीडियो को like करके share अबस्त करें दोस्तों वीडियो कैसा लगा? कमेंट के मात्यम से बताएं और आप हमारे telegram group से जोड़ सकते हैं वीडियो की description में telegram की link दी है तो आप description में जोड़ें ठीक है और अगर नहीं जोड़ पा रहे हैं तो telegram app download करो उसमें search करो IAS study trick IAS इस प्रकार से आपको telegram में IAS study trick सर्च करना है और join हो जाना है ठीक है सभी लोग को वीडियो कैसा लगा? कमेंट के मात्यम से ज़रूर बताएं और भी आँगे इसी प्रकार की new new trick लाते रहेंगे ताकि आपको याद होता रहे एक्जाम में आप पास होते रहें जैहिन